तो तुला राशि वालों, स्वागत है आप सभी का आज की नई वीडियो में। दोस्तों, हो जाओ सावधान, अगले 24 घंटे में तीन बहुत बड़ी घटनाएँ होने वाली हैं। दोस्तों, सच्चाई सुनने के बाद आपकी रातों की नींद हराम हो जाएगी, क्योंकि यह बात कोई मामूली नहीं है। आने वाले अगले 24 घंटे में आपके पैरों के नीचे से जमीन खिसकन वाली है, क्योंकि दोस्तों, आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा क्या आपके जीवन में इतना भयानक मोड़ आएगा। दोस्तों देखिए, ये 24 घंटे का समय आपके लिए वैसे तो काफी ही अच्छा नजर आ रहा है, लेकिन दोस्तों, आपकी कुछ छोटी छोटी गलतियां आपका जीना हराम कर सकती हैं। आपकी कुछ छोटी मोटी गलतियों से आपके जीवन की सारी खुशियों का सर्वनाश इन 24 घंटे में हो सकता है। आज की इस वीडियो में दोस्तों, हमने आपको जो जो सावधानी और जो जो बात बताई है, आप बस उसे ध्यान से कान लगाकर सुन लेना, क्योंकि दोस्तों, आज हम आपको जो जो बात बताने वाले हैं, ये सारी की सारी बात आपके ग्रह गोचर पर आधारित है। आज का पूरा वीडियो यदि आपने देख लिया तो आपकी जिंदगी पूरी तरीके से बदल जाएगी, इस बात की हम आपको गारंटी देते हैं। दोस्तों, बहुत ही खुशनसीब होगा वह व्यक्ति जो आज पूरा वीडियो देखेगा। दोस्तों, आपको बता दे, जीवन में अच्छा और बड़ा दोनों समय आते रहते हैं, लेकिन अगले 24 घंटे में आपके जीवन में एक ऐसा समय आएगा जो कि आपकी कल्पना से बिल्कुल अलग होगा। इसीलिए दोस्तों, आपसे अनुरोध करूंगा कि अंत तक हमारी बातों को सुन लेना। मैं आपको गारंटी देता हूं, आज तक आपको किसी ने भी इतना बड़ा सत्य नहीं बताया होगा। सब दोस्तों, आपको अच्छा ही तो बता देते हैं, लेकिन आपके अंदर क्या बुराई है, आपके जीवन में क्या मुसीबत आने वाली है, ये आपको कोई नहीं बताता, और आज हम आपको यही बात बताने वाले हैं। तो सर्वप्रथम वीडियो की शुरुआत करने से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं, वह अभी के अभी इस वीडियो को लाइक करें। साथ ही कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय मां भवानी, जय मां दुर्गा लिख देना। माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगी। कहते हैं कि समस्या का समाधान इस बात पर निर्भर करता है कि हमारा सलाहकार कौन है। मित्रों, यह बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि दुर्योधन शकुनी से सलाह लेता था और अर्जुन श्री कृष्ण से, इसलिए युद्ध में जीत किसकी हुई? अर्जुन की। मित्रों, आप अपने जीवन में अपनी समस्या का समाधान किससे ले रहे हैं, कैसे ले रहे हैं, यह बहुत मायने रखता है। आपको एक अच्छे और सच्चे इंसान की परख करना है, उसके बाद ही आपको मित्रों समाधान प्राप्त करना है। तो गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। मित्रों, गुरुजी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। तो चलिए, आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना बढ़ाते ही अगले 24 घंटों के महत्वपूर्ण राशिफल की ओर। तो मित्रों, आप धार्मिक और सामाजिक कार्य के कई प्रकार के कामों में व्यस्त रहेंगे, जिससे आपको मानसिक सुकून मिलेगा। तो वहीं मित्रों, इन्हीं सब के बीच में आपकी अनुभवी लोगों से मुलाकात हो सकती है, जिससे आपको अच्छा अनुभव और अच्छी सलाह प्राप्त होगी, जिससे आपको मानसिक सुख और सम्मान की भी प्राप्ति होगी और आपके प्रतिद्वंदी भी आपके व्यक्तित्व के सामने परास्त रहेंगे। मित्रों, आपको बता दें कि ग्रह संकेत दे रहे हैं कि व्यक्तिगत मामलों को लेकर आप बहुत ही सोच विचार करके निर्णय लेंगे और मित्रों, आपको निर्णय लेने की भी जरूरत है, क्योंकि कभी-कभी होता यह है कि ज्यादा सोच विचार के चक्कर में अवसर हाथ से निकल जाते हैं। आपकी जरा सी गलती आपके लिए परेशानी का बहुत बड़ा कारण बन सकती है। छोटी सी चूक आपका बड़ा नुकसान करा सकती है, इसलिए आपको धैर्य और संयम बनाकर रखना है, क्योंकि इस समय आर्थिक स्थिति भी कुछ धीमी रहेगी और व्यवसाय संबंधित कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेने से पहले अपने सहयोगियों की भी सलाह अवश्य लें। साथ ही मित्रों, इस बात का भी आप ध्यान रखिएगा, व्यवसाय से संबंधित मित्रों, किसी भी मामले को लेकर पहले आपको सहयोग की सलाह अवश्य लेनी है, क्योंकि आप व्यवसाय में निर्णय लेंगे तो आपको आपके सहकर्मियों का ध्यान रखना होगा। उनकी सलाह आपके लिए फायदेमंद साबित होगी और साझेदारी से जुड़े व्यवसाय आपके लिए लाभदायक रहेंगी। मित्रों, आपको बता दें कि नौकरी पेशा व्यक्तियों के तबादले को लेकर कुछ कार्रवाई हो सकती है, कुछ बैठक हो सकती है, तो वहीं घर परिवार में चल रही किसी समस्या का समाधान मिलने से आपको सुख शांति का माहौल प्राप्त होगा और प्रेम संबंधों में भी नजदीकियां आएगी। मित्रों, मनोबल में कमी और थकान हावी हो सकती है, तो कुछ समय आप मेडिटेशन में अवश्य व्यतीत करें, इससे स्वास्थ्य में सुधार आएगा। और युवा वर्ग की बात करें तो युवा वर्ग पूरी मेहनत और शिद्दत से अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में अपना पूरा ध्यान दें, आपको बहुत ही अनुकूल परिणाम मिलेंगे। आध्यात्म और धर्म कर्म संबंधित कामों के लिए आपकी रुचि और आस्था रहेगी, तो इस कारण आपके व्यवहार में भी बहुत ही सकारात्मक परिवर्तन आएगा। मित्रों, पारिवारिक मामलों में धैर्य और सहनशीलता बनाकर रखना अति आवश्यक है, क्योंकि यदि आप आवेश और गुस्से में आएंगे, इससे संबंध खराब हो सकते हैं, परिवार बिखर सकता है। मित्रों, गुस्से और आवेश में आने की वजह से परिस्थितियां और अधिक बिगड़ सकती है और संपत्ति संबंधित कामों में रुकावट आने से तनाव रहेगा। मित्रों, व्यवसाय संबंधित कोई निर्णय लेने में यदि आपको असहजता और असमंजस की स्थिति रहती है तो बेहतर होगा कि किसी अनुभवी व्यक्ति से सलाह अवश्य लें, क्योंकि अनुभवी व्यक्ति के सानिध्य में रहकर ही आपको बहुत कुछ मार्ग प्राप्त होंगे और साझेदारी के व्यवसाय में पार्टनर की योजनाएं और कार्यशैली व्यवसाय के प्रति लाभदायक साबित होंगे।
ऑफिशियल मामलों में आपको बता दें मित्रों कि सतर्क रहने की जरूरत है। थोड़ी सी सावधानी बरतें, चारों तरफ पैनी नजर रखें और दाम्पत्य जीवन की बात करें। आपके दाम्पत्य जीवन में उचित सामंजस्य बना रहेगा। मनोरंजन आदि में समय व्यतीत करने से आपको तनाव से राहत मिलेगी। मित्रों, आप स्वयं में अद्भुत आत्मबल और ऊर्जा महसूस करेंगे। किसी भी काम को करने से पहले अपने मन की आवाज अवश्य सुनें। आपका दिल क्या कह रहा है, आपके दिमाग में क्या चल रहा है, आपको आपकी अंतरात्मा उचित रास्ते में बढ़ने की प्रेरणा देगी। थोड़ा सा समय अकेले में व्यतीत करें, खुद के बारे में सोचें। पारिवारिक गतिविधियों में आपका योगदान घर की अवस्था को उचित बनाकर रखेगा और परिवार या व्यवसाय से संबंधित किसी भी बात को नजरअंदाज न करें। आपकी लापरवाही की वजह से घर में कुछ दिक्कतें उत्पन्न हो सकती है। मित्रों, इसका नकारात्मक प्रभाव आपसी संबंधों पर पड़ेगा और विद्यार्थी अपनी पढ़ाई पर भी उचित ध्यान देंगे। आपको बता दें कि व्यापार में अत्यधिक कार्यभार रहेगा, जिसकी वजह से आप अपने आप को दबा हुआ महसूस करेंगे। मित्रों, कर्मचारियों और सहयोगियों के साथ संबंधों को उचित बनाकर रखने से कार्यक्षमता में बढ़ोतरी होगी। जैसे जैसे आप बढ़ेंगे कार्य भी वैसे ही बढ़ेंगे और नौकरी पेशा व्यक्तियों के ऑफिस के माहौल में कुछ राजनीति चल सकती है, इसलिए सतर्क रहें और अपने काम से ही मतलब रखें। पति पत्नी दोनों मिलकर घर की समस्याओं पर विचार विमर्श करें और अवश्य ही समाधान निकलेगा और व्यर्थ के प्रेम संबंधों में अपना समय आपको बिल्कुल भी नष्ट नहीं करना है। मित्रों, घर में कोई धार्मिक या मांगलिक कार्य संबंधित प्लानिंग होगी, लेकिन इस छोटी सी प्लानिंग का आपको बड़ा लाभ समय के अनुसार मिलेगा। आपका विनिर्माण और सहज स्वभाव आपके व्यक्तित्व में और अधिक निखार लाएंगे और आप अपने लक्ष्य के लिए पूर्ण रूप से एकाग्रचित होकर बढ़ेंगे। सफलता भी हासिल होगी। और एक बात का खास ध्यान रखें कि किसी पर अधिक विश्वास न करें, क्योंकि धोखा मिलने की पूरी आशंका है। मित्रों, आपका यह जल्दी विश्वास करने वाला स्वभाव ही आपके लिए बड़ी नुकसान करा सकता है। आंख मूंद कर किसी पर भी भरोसा नहीं करना है। वाहन सावधानी पूर्वक चलाएं, क्योंकि चोट लगने आशंका है। गुरुजी कहते हैं कि कोयला कोयल की आवाज को दबा सकता है, मगर खुद की आवाज को मधुर नहीं बना सकता। उसी तरह निंदा करने वाला व्यक्ति सज्जन को बदनाम कर सकता है, लेकिन खुद सज्जन नहीं बन सकता है। मित्रों, आप हमेशा ध्यान रखना, अपने जीवन में कभी किसी चीज की अपने से तुलना मत करना और कभी किसी को बदनाम मत करना। अगर आप में सज्जन व्यक्ति बनने की कला नहीं है तो आपको किसी को बदनाम भी नहीं करना है। तो वैसे तो समय अत्यंत शुभ रहेगा, लेकिन कुछ ऐसे कामों को आपको इस वक्त हाथ में लेने से बचना है, जो काम मित्रों आपके लिए बदनामी का कारण बन सकते हैं। जैसे कि दो नंबर के कामों से दूर रहें, जुए, शेयर मार्केट में अपना पैसा बिल्कुल भी ना लगाएं। साथ ही मित्रों, आप सभी को बता देते हैं कि अपनी मेहनत पर भरोसा रखें और भाग्य के भरोसे बिल्कुल भी ना बैठे रहें, क्योंकि अगर आप भाग्य के भरोसे बैठे रहेंगे तो आपको कुछ भी हासिल नहीं होगा। और मित्रों, कार्य क्षेत्र में कुछ लोग आपके कार्य को बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं, बनते बनते कामों में अपनी टांग अड़ा रहे हैं, विघ्न डाल रहे हैं, तो ऐसे लोगों से भी आपको सावधान रहना है। साथ ही समय बहुत सुखद रहेगा, जैसा आप चाहते हैं वैसा समय रहेगा। खुद के लिए फैसले ज्यादा प्रभावी होंगे और पुराने चल रहे विवादों को सुलझाने का उचित समय है। युवाओं को अपना कोई लक्ष्य निर्धारित करने में अनुभवी लोगों का सहयोग मिलेगा और सफल भी रहेंगे। युवा वर्ग इस वर्ग तो बहुत अधिक आत्मविश्वासी बने हुए हैं। मित्रों, विश्वास रखना अच्छी बात है, लेकिन ज्यादा विश्वास रखना भी आपके लिए मुश्किलें बढ़ा सकता है। जल्दबाजी में कोई भी फैसला ना ले मित्रों, क्योंकि जल्दबाजी में लिए गए निर्णय ही आपके लिए कई बार मुसीबतों का सबब बन जाते हैं। इसलिए थोड़ा सा धैर्य रखें और दूसरों के व्यक्तिगत कार्यों में अपना हस्तक्षेप और अधिकार बिल्कुल न रखें। अपने काम से मतलब रखें मित्रों। जी हां, अगर आपने लोगों के कामों में हस्तक्षेप किया, अपना अधिकार जताया, इससे संबंधों में कटुता आएगी। भाइयों के साथ संबंध मधुर रखने में आपका योगदान आवश्यक है। अगर कोई मदद भी करनी पड़े तो संकोच न करें। मित्र अपने बिजनेस में बाहरी लोगों का दखल न होने दें। पार्टियों के साथ संबंधों को और अधिक मजबूत करने की जरूरत है और खान पान से संबंधित व्यवसाय में फायदा रहेगा, जैसे कि जिन लोगों का कोई रेस्टोरेंट है या फिर कैफे है या छोटी दुकान है, अच्छा फायदा मिलेगा। नौकरी पेशा लोगों को मन मुताबिक जिम्मेदारी मिलेगी और आपका प्रमोशन भी हो सकता है। मित्रों, परिवार में सुख शांति का माहौल रहेगा और प्रेम संबंधों में किसी नकारात्मक बात से अलगाव उत्पन्न हो सकता है। मन में कुछ चंचलता रहने से अपने कार्यों पर फोकस रखना मुश्किल होगा। उदासी और आलस जैसी स्थिति हावी बिल्कुल भी न होने दें और पुरानी बातों को भूलकर आगे बढ़ने का समय है। मित्रों, विचारों में बार बार बदलाव हो सकता है। जिस बात के कारण निराशा है उस बात के अन्य पहलुओं पर भी ध्यान दें, तभी अपने विचारों में आप बदलाव कर पाएंगे और आप अपनी सोच को बेहतर बनाने की कोशिश करें। अटके हुए कामों की वजह से सहकर्मियों के प्रति गुस्सा निर्माण हो सकता है, इसलिए मित्रों थोड़ा सा धैर्य से काम लें। हर किसी के ऊपर गुस्सा बिल्कुल नहीं करना है। आपको मेहनत करनी है, मेहनत का फल जल्दी मिलेगा और सभी काम सुचारू रूप से संपन्न होते जाएंगे। जी हां, अपनी सोच को बेहतर बनाएं। साथ ही जरूरत होने पर पार्टनर से सहयोग न मिलने से थोड़ी सी तकलीफ बढ़ा सकती है, लेकिन मित्रों घबराएं नहीं, लोग धीरे धीरे ही सही लेकिन आपका साथ देंगे। तो आइए अब कुछ चमत्कारी उपाय मित्रों बताते हैं।
रोटी का आपके ग्रह से क्या संबंध है मित्रों? इस समय के अंतराल में आपको ध्यान रखना है कि बिजनेस के मामलों में थोड़ा सा संभल कर चलने की कोशिश आपको करनी है। जो व्यापारी लोग हैं, उन्हें बिजनेस के मामलों में अपनी कोशिशों के बहुत बेहतरीन नतीजे मिलेंगे, लेकिन आपको हार नहीं मानना है, कोशिश करते रहना है और पार्टनरशिप संबंधित बिजनेस में और बेहतर काम करने की योजनाएं बनेगी। नौकरी पेशा लोग अपने बॉस व उच्च अधिकारियों के साथ संबंध बिल्कुल भी खराब ना होने दें, क्योंकि इस वक्त आपकी तरक्की में जो आपका साथ देंगे, जो आपको जीवन के सही मार्ग पर पहुंचाएंगे, वह आपके बॉस और उच्च अधिकारी ही होंगे। मित्रों, बहुत ही जल्द प्रमोशन की संभावना बन रही है। प्रमोशन के चक्कर में आपको किसी दूसरे सिटी में भी मेट्रो जाना पड़ सकता है और घर में मेहमानों का आगमन होगा तथा आपसे मेल मिलाप सबको खुशी देगा। मित्रों, प्रेम संबंधों में लव पार्टनर के साथ बहुत सुखद समय व्यतीत होगा, सब कुछ अच्छा चलेगा। एक बहुत ही बेहतरीन जीवन का निर्माण इस वक्त हो रहा है। जो जातक एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में हैं या प्रेम संबंध में हैं, तो आपको मित्रों प्रेम विवाह करने की यदि इच्छा रखते हैं तो अपने परिवार वालों को बताना इस वक्त उचित रहेगा। लेकिन कन्या पक्ष की ओर से थोड़ी सी मित्रों दिक्कत देखने को मिल रही है, इसलिए अगर आप अभी बता देंगे तो आगे चलकर सारी दिक्कतें दूर हो जाएंगी। और मधुमेह तथा ब्लड प्रेशर से संबंधित अपनी नियमित जांच अवश्य कराएं एवं योग तथा व्यायाम आदि को भी अपने जीवन का अभिन्न हिस्सा बनाएं। मित्रों, अपनी भावनाओं को समझते हुए खुद में बदलाव करने की आपको कोशिश करनी है। भले ही फिलहाल काम की गति धीमी रह सकती है, लेकिन मेहनत करना है। नई जिम्मेदारियों को निभाने के लिए फिलहाल आप तैयार नहीं हैं और नकारात्मक बातों पर आप ध्यान न दें। मित्रों, अपेक्षित लक्ष्य हासिल करने में वक्त लग सकता है। ऐसा नहीं है कि हर बार समय आपके मुताबिक चले, हर बार सब कुछ आपके मुताबिक हो। तो मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं, यदि तुम्हारे अंदर खुद को बदलने की ताकत नहीं है तो तुम्हारा कोई अधिकार नहीं है कि तुम भगवान को या भाग्य को दोष दो। मित्रों, जीवन में हमेशा ध्यान रखिएगा कि यदि तुम्हें कुछ करना है, आगे बढ़ना है, कुछ पाना है, तो स्वयं को बदलना की कला आपको आनी चाहिए, क्योंकि आपको मित्रों, अगर स्वयं को बदलने की कला नहीं आती है तो आपको भगवान को और भाग्य को दोष देने का बिल्कुल भी अधिकार नहीं है। आइए आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना बात करते हैं, 24 घंटे कैसे रहेंगे। मित्रों, इस वक्त घर परिवार में आपसी विवाद होने की संभावनाएं बन रही हैं, जिससे घर का वातावरण थोड़ा सा अव्यवस्थित हो जाएगा और अशांति का माहौल पैदा होगा। आपको बता देते हैं, सबके साथ संबंधों को सुधारने की कोशिश करें। मित्रों, आप में इस वक्त सकारात्मक गुण अत्यधिक मात्रा में देखा जा रहा है। आपको इस गुण को मित्रों आगे बढ़ाना है, सकारात्मकता रखनी है, तब जाकर आप किसी मुकाम पर पहुंच पाएंगे।
मित्रों, घर की व्यवस्था को आप धीरे धीरे ही सही, लेकिन शांतिमय बना देंगे और परिवार के लोगों को एकजुट करने करने में आप सफल रहेंगे। मित्रों, बता देते हैं कि सकारात्मकता आपके जीवन में इस वक्त बहुत ज़्यादा है। साथ ही भाई बहनों के रिश्तों में एक अलग ही प्रकार के मतभेद देखने को मिल सकते हैं, जो मतभेद आपके लिए थोड़ी सी दिक्कतें पैदा करेंगे। मित्रों, ग्रह स्थिति अनुकूल है। सकारात्मक होकर अपने काम पर आपको ध्यान देना है और बता देते हैं कि रुका हुआ पेमेंट मिलने से आर्थिक स्थिति बहुत मज़बूत होगी। आर्थिक स्थिति में मित्रों चार चाँद लगेंगे और रुका हुआ सरकारी काम भी किसी अधिकारी की मदद से पूरा हो सकता है। जी हाँ, आप सभी को एक बात का ध्यान रखना है कि कानूनी नियमों का सख्ती से पालन करना ज़रूरी है, नहीं तो आप किसी कानूनी पचड़े में फंस सकते हैं। और यदि मित्र आप किसी से लेन देन कर रहे हैं तो लेन देन को लेकर किसी की बातों में विश्वास करना ठीक नहीं है। इससे फ़ायदा नहीं होगा, बल्कि आपसी संबंधों में ही खटास आएगी। मित्रों, अगर आप किसी से लेन देन कर रहे हैं तो उसकी एक लिखित मित्रों सबूत प्राप्त कर लें, नहीं तो बहुत बड़ी दिक्कत भी आपके जीवन में हो सकती है। मित्रों, पड़ोसियों से संबंध मधुर बनाकर रखें और विवाद अगर होते भी हैं तो विवाद को टालने की कोशिश करें। विवाद को बढ़ाना बिल्कुल नहीं है। किसी नए कार्य को क्रियान्वित करने के लिए समय अनुकूल है। योजना बना लें, कार्य शुरू कर दें। धीरे धीरे ही सही सब कुछ आपके पक्ष में आ जाएगा। किसी के साथ अगर आप पार्टनरशिप करने की योजना बना रहे हैं तो कागजी कार्यवाही पूरी तरह करें। मित्रों, ब्याज से संबंधित व्यवसाय में अच्छा खासा रिटर्न आपको मिलेगा और नौकरी पेशा लोगों को उपलब्धि भी हासिल हो सकती है। मित्रों, आपको इस वक्त किसी अपने की कमी महसूस होगी, किसी अपने की कमी खलेगी। आपको एक जीवन साथी चाहिए। यह जीवन साथी जल्दी ही आपको मिलेगा। यदि आप पार्टनरशिप में व्यवसाय करते हैं तो भागीदारी के मामलों को लेकर तनाव बना रह सकता है। इस दौरान कोई भी बड़ा फैसला आवेश में आकर लेने से बचें। प्रेम संबंध में सावधानी के साथ कदम आगे बढ़ाएँ और अपने लव पार्टनर की भावनाओं की अनदेखी करने से बचें। सप्ताह के उत्तरार्ध में घर के किसी बुज़ुर्ग व्यक्ति की सेहत को लेकर मन चिंतित रह सकता है। उच्च शिक्षा एवं रोजी रोज़गार के लिए प्रयासरत लोगों को थोड़ा और इंतज़ार करना पड़ सकता है। प्रतिदिन पारद शिवलिंग की विधि विधान से पूजा तथा शिव महिम्न स्तोत्र का पाठ करें।